Punjab की मंडियों में धान की प्रोक्योरमेंट का इशू जो है वो ज़्यादा जोर पकड़ रहा है। किसान आरोप लगा रहे हैं लिफ्टिंग नहीं हो रही है। हमारे साथ Lal Chand Kataruchakk हैं, food and civil supply minister. Minister साहब, किसान भी यही कह रहे हैं कि मंडियों में फसल आ रही है पर लिफ्टिंग नहीं हो रही है, स्लो है लिफ्टिंग। अभी तक का क्या डाटा है आपके पास?
नहीं, मैंने आ, आ, अभी भी मतलब बोला है कि Punjab के अंदर चौबीस लाख एम टी जो धान है हमारा वो मंडियों में आ चुका है पैडी, और उसमें से साढ़े बाईस लाख हमने खरीदा है। और अच्छी बात यह है कि जो किसान की बनती मतलब रकम है चार हज़ार करोड़ के ऊपर वो रिलीज़ किया जा चुका है। तो सवा चार लाख एम टी जो लिफ्टिंग भी हो, हो चुकी है मंडी के अंदर। सो आज से लिफ्टिंग और तेज़ होगी। सो लिफ्टिंग को हम लोग इन दो तीन दिनों में खास जोर उसके ऊपर लगा रहे हैं। सो सेकंड बात जो आप लोग स्पेस की बोल रहे हो, Punjab के अंदर अभी आप आ, आ, मतलब आज तक ग्यारह लाख एम टी का जो स्पेस Punjab में बन चुका है और अभी अक्टूबर के अभी नौ दस दिन है, तो मुझे लगता है कि जो तेरह लाख का अपना टारगेट है उसको भी हम लोग क्रॉस करेंगे। सो मैं कंप्लीटली ये बात कहना चाहता हूँ कि आ, किसी को भी इस सीज़न को डिस्टर्ब करने की आज्ञा नहीं दी जाएगी और सभी से हमारी रिक्वेस्ट है सभी मिलजुल कर इस सीज़न को हम लोग लगाएं।
पर किसान भी वही कह रहे हैं साढ़े बाईस लाख में से सिर्फ चार लाख की जो है लिफ्टिंग हुई है। किसान भी बोल रहे हैं लिफ्टिंग स्लो है इसलिए प्रोक्योरमेंट अपने आप ही स्लो जो है वो हो रही है। क्या इसके लिए सरकार जो है?
मैं मैं मैंने वही बात की है कि आने वाले दो तीन दिनों में आज ही आप लोग देखिएगा इतने बड़े पैमाने पे लिफ्टिंग होगी, कल आपको नतीजा भी मिलेगा। सो आने वाले दो तीन दिनों में लिफ्टिंग की समस्या भी Punjab में सॉल्व कर देंगे।
पर ये किसान आरोप लगा रहे हैं कि टाइमली जो पैडी जो है उसको शिफ्ट नहीं किया गया, जो स्पेशल ट्रेन लगती थी वो नहीं लगी टाइमली।
एक्चुअली उनको भी मालूम है कि Punjab के अंदर जो स्पेस का मामला है, मैंने हिस्टोरिकली इसको स्टडी किया है, जो हमारा फेस्टिवल सीजन है उसमें जो स्पेस बढ़ने का सिलसिला शुरू होता है। तो अभी अक्टूबर अप टू दिसंबर तो ये Punjab के अंदर चालीस लाख मीट्रिक टन की स्पेस बढ़ेगी, किसी भी तरह की कोई कमी नहीं रहने दी जाएगी।
तो आ, हमारे साथ food and civil supplies minister Lal Chand Kataruchakk थे, जो साफ बोल रहे थे कि जो मंडियों में जो धान की अराइवल है वो साढ़े बाईस लाख मीट्रिक टन हो चुकी है, पर उसमें से चार लाख मीट्रिक टन जो है उसकी लिफ्टिंग हुई है। साफ पता चल रहा है कि स्टोरेज का इशू जो है वो उसको फेस कर रही है सरकार पर। साथ ही साथ मंत्री कह रहे हैं कि हम इस सारे इशू को रिजॉल्व कर रहे हैं और लिफ्टिंग जो है वो तेज हो जाएगी आने वाले दिनों में। कैमरा पर्सन अमित शर्मा के साथ Sachin Kumar, ABP news, Chandigarh.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.